बच्चों लास्ट टाइम पर हमने 7.2 का क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व किया था। आज हम आगे बढ़ते हैं। ट्रायंगल इनइक्वलिटी प्रोबेबिलिटी, इसमें हम यहाँ पर बताएँगे कि अगर तीनों साइड अनइक्वल है, किसी भी ट्रायंगल की ऑल साइड अनइक्वल है, तो वहाँ पर किन्हीं भी टू साइड का जो सम होता है, the sum of any two side of triangle is greater than the third side. तो टू साइड का जो सम है वो हमेशा थर्ड साइड से ग्रेटर होता है। जैसे कि अगर यहाँ पर हमारे पास ए, बी और सी सेंटीमीटर अगर हमने माना है, अगर आप ए और बी को प्लस करोगे तो उनका सम सी से ग्रेटर होगा, और अगर सी और ए को प्लस करें तो उसका सम बी से ग्रेटर होगा, और बी और सी को प्लस करें तो उसका सम ए से ग्रेटर होगा। मतलब किन्हीं भी टू साइड को सम करने पर उनका सम थर्ड वाली साइड से हमेशा ग्रेटर आना चाहिए। अगर इक्वल आता है या कम आता है तो वो संभव नहीं है, वो ट्रायंगल हम बना नहीं सकते। ठीक है, तो ये प्रोबेबिलिटी है कि किन्हीं भी टू साइड को जोड़ने पर उनका जो आंसर है वो हमेशा थर्ड साइड, जो भी बची हुई साइड है उससे हमेशा ग्रेटर आएगा। ठीक है, तो ये हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी हो गई है अनइक्वलिटी। मतलब ट्रायंगल में अगर सारी साइड अलग अलग है तो उसमें हम किन्हीं भी टू साइड को जोड़ने पर उनका जो आंसर है वो थर्ड साइड से ग्रेटर आता है, चाहे आप कोई सी भी साइड प्लस करें। बी और सी को प्लस किया तो ग्रेटर आएगा सी से, सी और बी और सी को प्लस करें तो ग्रेटर आएगा ए से, और ए और सी को प्लस करें तो ग्रेटर आएगा बी से। इसके बाद सेकंड प्रोबेबिलिटी ये है कि the largest angle is the always opposite to the longer longest side. मतलब अगर ट्रायंगल के अंदर सबसे बड़ी साइड है, ये तो हमने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, लेकिन कोई भी ट्रायंगल उसमें सबसे बड़ी साइड है उसका अपोजिट एंगल भी सबसे बड़ा होगा। ठीक है, तो सबसे लॉन्गर साइड का जो एंगल है वो भी सबसे लार्जेस्ट होगा। ठीक है, और लार्जेस्ट एंगल के अपोजिट साइड भी लॉन्गर होगी। तो ये आपको पता होना चाहिए कि लार्जेस्ट एंगल अगर है तो उसकी अपोजिट साइड लॉन्गेस्ट होगी, और लॉन्गेस्ट साइड है तो उसका अपोजिट एंगल लार्जेस्ट होगा। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम देखें तो ए सी जो है वो ग्रेटर है किससे, ए बी से, एंड ए सी ग्रेटर है बी सी से। मतलब ए सी की लाइन क्या है, ए बी से भी बड़ी है और बी सी से भी बड़ी है। ए सी सबसे बड़ा है, तो ए सी का अपोजिट एंगल कौन सा हुआ? बी। तो बी जो हुआ ग्रेटर होगा किससे? ए बी का अपोजिट एंगल क्या है? सी। तो बी ग्रेटर होगा सी से। और इसी तरीके से ए सी क्या है? ग्रेटर है किससे? बी सी से। तो ए सी का ग्रेटर अपोजिट एंगल कौन सा हुआ? बी। और बी सी का अपोजिट एंगल कौन सा हुआ? ए। तो बी होगा ग्रेटर होगा ए से, ठीक है। तो जो साइड ग्रेटर है उसका अपोजिट एंगल भी ग्रेटर होगा। ये हमारी सेकंड प्रोबेबिलिटी थी। अब एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं seven point three first question. First question हमारा है एमसीक्यू। तो एमसीक्यू के अंदर लिखा है in triangle A B C angle A equal to hundred, angle B equal to thirty degree, angle C equal to fifty degree. The shortest and the longest side of the triangle are respectively. तो हमें पता है कि सबसे छोटी, छोटे एंगल का अपोजिट साइड भी छोटा होगा और लॉन्गर मतलब लार्जेस्ट एंगल के अपोजिट साइड भी लार्जेस्ट होगी या लॉन्गर होगी, ठीक है। तो जितना बड़ा एंगल है उस, उसकी अपोजिट साइड भी उतनी बड़ी है, और छोटा एंगल है तो उसकी अपोजिट साइड सबसे छोटी है। तो इसने क्या पूछा है? शॉर्टेस्ट मतलब सबसे छोटी एंड लॉन्गेस्ट सबसे बड़ी। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे सबसे छोटा एंगल कौन सा है? थर्टी डिग्री, एंगल बी। तो बी के अपोजिट क्या होगा? तो बी को छोड़ दें तो बी के अलावा जो नाम है ए सी, वो क्या होगा? सबसे स्मॉल होगा, क्योंकि बी स्मॉल है। तो उसका अपोजिट क्या हुआ? ए सी। तो ए सी सबसे शॉर्टेस्ट होगी, तो ए सी शॉर्टेस्ट आगे आएगी। ए सी नाम यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, लेकिन शॉर्टेस्ट मतलब सबसे छोटी के लिए दो बार आगे नाम है, क्योंकि जिस क्रम में शॉर्टेस्ट और लॉन्गेस्ट लिखा है उसी क्रम में आंसर भी होना चाहिए। शॉर्टेस्ट के लिए ए सी यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, लेकिन लॉन्गेस्ट कौन सा है? ए है। तो ए सबसे बड़ा एंगल है, तो उसका अपोजिट साइड कौन सा हुआ? बी सी, क्योंकि ए को छोड़ देंगे, ए को छोड़ेंगे तो उसका अपोजिट होगा बी सी। तो बी सी यहाँ पर तो नहीं आ रहा है, यहाँ आ रहा है, तो हमारा ऑप्शन डी इज करेक्ट. इसी तरीके से सेकंड एमसीक्यू में in the given figure in triangle D E F, D equal to six centimetre, E F equal to eight centimetre and D F equal to ten centimetre. Which of the following is the smallest angle of triangle D E F?
तो यहाँ पर हमारे पास अलग अलग साइड है, ठीक है। एक डी ई है सिक्स है, ई एफ है एट है और डी एफ है टेन है। तो यहाँ पर हमसे पूछा smallest angle of D F, सबसे छोटा एंगल कौन सा होगा, सबसे छोटी साइड कौन सी है, डी ई। तो डी ई का जो अपोजिट एंगल है, डी ई का अपोजिट एंगल कौन सा हुआ, एफ। तो एंगल एफ सबसे स्मॉल रहेगा, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. इसके बाद which of the following can be the possible length of triangle, क्या इन लेंथ से ट्रायंगल बनेगा, क्या ये लेंथ जो है वो ट्रायंगल की पॉसिबल है क्या, इनसे आप ट्रायंगल बना सकते हो क्या। तो हम इसमें से one two three four question करेंगे, बाकी फिफ्थ और सिक्स आप लोग होमवर्क में सॉल्व करोगे, रिमेनिंग क्वेश्चन होमवर्क करोगे। तो फर्स्ट में आप देख रहे हो कि सारी साइड इक्वल है, three point nine, three point nine, three point nine, मतलब किन्हीं भी टू को जोड़ेंगे तो आंसर सेम ही आना है। तो इसको वन टाइम में ही हम पता कर लेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम यहाँ पर three point nine plus three point nine, तो इनका टोटल हुआ सेवन पॉइंट एट। तो सेवन पॉइंट एट जो है वो ग्रेटर होएगा थ्री पॉइंट नाइन से, तो यहाँ पर सारी साइड इक्वल है तो यही आंसर आना है। तो therefore three point nine, three point nine, three point nine can be possible length of the side of triangle, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। तो ये सारी साइड पॉसिबल है और ये आंसर हमने किससे लिखा है, क्वेश्चन से। क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो कैन बी के बाद पूरा लिखा हुआ है, can be the possible length of the side of triangle, तो पॉसिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड है twenty one, twenty two, forty three. तो since twenty one plus twenty two equal to क्या हो रहा है, फोर्टी थ्री, और थर्ड साइड भी क्या है, फोर्टी थ्री, तो ये दोनों क्या है वो आपस में इक्वल, तो इक्वल नहीं आना चाहिए। जब भी हम दो साइड को प्लस करें, टू साइड को प्लस करें तो हमेशा थर्ड साइड से ग्रेटर ही आना चाहिए, इक्वल भी नहीं आ सकता। तो यहाँ पे थर्ड साइड और sum of two side equal है, तो यहाँ पर ये twenty one, twenty two, forty three can not be the length of the side of triangle, तो ये कैन नॉट बी मतलब इनसे ट्राइंगल नहीं बनेगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड वाला है फाइव सेवन नाइन, तो इसमें हमने सिंस पहले फाइव और सेवन को प्लस किया तो क्या आया, ट्वेल्व, ग्रेटर देन था नाइन से। फिर हमने सेवन और नाइन को प्लस किया तो क्या हुआ, सिक्सटीन ग्रेटर है रिमेनिंग फाइव से। फिर हमने फाइव और नाइन को प्लस किया तो फोर्टीन आया जो ग्रेटर है रिमेनिंग सेवन से। मतलब ऑलवेज टाइम जो सम आ रहा है, जो दोनों साइड को जोड़ने पर जो आंसर आ रहा है वो रिमेनिंग साइड से हमेशा ऑलवेज टाइम ग्रेटर आ रहा है। तो ये तीनों साइड क्या है, पॉसिबल है, ठीक है। तो five seven nine can be the possible length of the triangle, तो ये पॉसिबल लेंथ है ट्राइंगल की। नेक्स्ट है हमारे पास टू टेन फिफ्टीन, तो सिंस टू प्लस टेन, तो टू प्लस टेन क्या हुआ, ट्वेल्व, और ट्वेल्व जो है वो लेस देन हो रहा है थर्ड साइड फिफ्टीन से, तो लेस देन भी नहीं होना चाहिए, इक्वल भी नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे लेस देन आ रहा है। तो two ten fifteen less than जैसे आया तो आगे हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं, तो two ten fifteen can not be the possible length of side, length of triangle. तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। तो रिमेनिंग क्वेश्चन आप होमवर्क में सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है, P is a point in the interior of the triangle A B C in so in the following figure state whether the following statement is are true. Three true के लिए टी लिखना है, फॉल्स के लिए एफ। तो अगर हमारा इंटीरियर है तो इंटीरियर पॉइंट से हमने ए बी सी तीनों को ज्वाइन किया तो यहाँ पर हमें थ्री ट्राइंगल मिल चुके हैं। तो फर्स्ट ट्राइंगल की बात कर रहे हैं जिसमें ए बी पी की बात कर रहे हैं, तो इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं तो इसमें अगर हम टू साइड को प्लस कर रहे हैं, किस किस को, A P plus B P P B, तो इनका जो सम है वो ए बी से क्या होगा, ग्रेटर होगा। लेकिन यहाँ पे क्या बता रखा है, A P plus P B का जो सम है वो लेस देन है, तो ये क्या हुआ, फॉल्स। उसके बाद next A P C triangle की बात कर रहे हैं, तो इसमें A P plus P C का सम ग्रेटर होगा ए सी से, तो यहाँ पर A P plus P C का सम ग्रेटर है ए सी से, तो ये ट्रू है। इसके बाद यहाँ पर थर्ड ट्राइंगल जो हमारा है उसमें बता रखा है B P plus P C का सम किससे ग्रेटर होना चाहिए, बी सी से, लेकिन यहाँ पर इक्वल बता रखा है, तो ये क्या हुआ, फॉल्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर हम नहीं करने वाले हैं, ठीक है। Question number fifth, question number fifth में in the given figure which of the following path is the shortest, सबसे छोटा रास्ता कौन सा है, पाथ कौन सा है। तो अब हमें क्या दे रखा है, A D to A direct, मतलब डी से ए पर डायरेक्ट आना। तो एक तो हमें डी से ए पर डायरेक्ट आना, ये तो हुआ हमारा फर्स्ट वाला नंबर वन। इसके बाद नेक्स्ट है डी टू ए वीरा सी, ठीक है। तो यहाँ पर डी से सी से होते हुए ए पर आना, तो ये तो लॉन्ग हो गया, ठीक है।
इसके बाद D to A viva B, तो डी से आना वीवा किसकी डायरेक्शन से हमारा है, डी से बी आए और फिर ए पर आए, तो डी से बी आके ए पर आना, डी से डायरेक्ट ए पर आना, डी से सी जाके ए पर आना। सबसे शॉर्टेस्ट जो था हमारा वो था A D to A direct, तो ये सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा six, O is a point in the exterior of triangle A B C, what symbol greater than less than and equal will you use to write to other similar statement and show that. तो यहाँ पर कौन सा हम सिंबल यूज़ करेंगे, ठीक है, और कंप्लीट द स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट कंप्लीट करना है। तो अगर आप देखोगे तो ट्रायंगल के बाहर से जो पॉइंट ओ है, एक्सटीरियर पॉइंट है ओ, तो वहाँ पर हमारा कौन सा यहाँ पर सिंबल आएगा। तो ये हमेशा हम जानते हैं कि टू साइड का सम जो होता है वो ग्रेटर होता है थर्ड साइड ए बी, है ना, तो ये हमेशा ग्रेटर का साइन आएगा। और हम इसको डायग्राम से कंफर्म कर लेते हैं अभी। इसके बाद हमें ये भी प्रूफ करना है, ये भी आंसर लेके आना है। तो सॉल्व करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो हमें एक एक्सटीरियर पॉइंट लेना है, जैसे ए बी सी ट्राइंगल है, तो एक्सटीरियर मतलब बाहर कोई पॉइंट लेना है जिसको हमने ओ नाम दिया। अब ओ को हम ए से भी ज्वाइन करेंगे, बी से भी ज्वाइन करेंगे और सी से भी करेंगे, तो हमारा डायग्राम इस तरीके से बन गया। तो अगर आप स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करते हो तो इस तरह से बन जाएगा क्वाड्रिलेटरल जैसा, लेकिन आपको याद रखना है कि आपका मेन ट्रायंगल जो था वो ए बी सी है, तो ए बी सी है हमारा मेन ट्रायंगल और बाहर का पॉइंट ओ है, ठीक है। उसको हमने दो, आप चाहो तो दो दो लाइन से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन ना करते हुए दो दो लाइन से। अब ये डायग्राम बना लीजिएगा, ठीक है। अब सबसे पहले तो हमें पता है कि अगर हम ए ओ और बी को कनेक्ट कर रहे हैं तो हमें ए ए ओ बी ये वाला ट्रायंगल मिल रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे आप ए ओ बी देखो तो, तो इसमें ये ट्रायंगल मिल रहा है, तो इसमें ए ओ और बी ओ को प्लस करें तो इनका सम क्या होगा, ए बी वाली साइज से ग्रेटर होगा। तो यही वाली चीज़ हमने यहाँ ट्रायंगल में बताई है। तो इन ट्रायंगल हमने लिया ए ओ बी, क्योंकि हमें जो सिंबल लगाना है वो भी पता करना है और हमें वेरीफाई भी करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ओ के साथ जो ट्रायंगल बन रहे हैं ए बी साइड के अकॉर्डिंग, बी सी साइड के अकॉर्डिंग और ए सी साइड के अकॉर्डिंग, वो सारे ट्रायंगल हम लेंगे। तो ए बी साइड को अगर हम ओ से मिलाएं तो हमारा ट्रायंगल बनता है ए ओ बी। तो ए ओ बी में ए ओ प्लस ओ बी इन दोनों को प्लस करें तो सम ग्रेटर होता है। हम जानते हैं कि टू साइड का सम ग्रेटर होता है third side A B, A B से, तो इक्वेशन नंबर वन।
इन ट्राइंगल अब हम बी सी के अकॉर्डिंग बी ओ सी ले रहे हैं, तो O B and O C का जो सम है वो ग्रेटर होगा किससे, बी सी से। तो बी सी से ग्रेटर होगा क्योंकि हम A B B C A C right side में रखेंगे। इक्वेशन नंबर टू, अब ए सी साइड के अकॉर्डिंग ट्राइंगल हुआ ए ओ सी, तो ए ओ सी में ए ओ प्लस ओ सी का जो सम है वो ग्रेटर किससे होगा, ए सी से। तो equation number three, equation one two three को एड किया तो इनका जो एल एच एस है वो आपस में प्लस हो जाएगा, एल एच एस से एल एच एस प्लस होगा, ए ओ प्लस ओ बी पहले वाले इक्वेशन का लिखा, फिर B O plus O C ये लिखा, फिर O C A O plus O C, तो A O plus O C greater than है, ये सारे ग्रेटर हैं किनको, तो इनको प्लस किया A B plus B C plus A C, तो इन तीनों प्लस कर लिया। अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो, तो ये ए ओ कितनी बार है, दो बार, तो टू ए ओ, ओ बी कितनी बार है, दो बार, two O B, O C कितनी बार है, दो बार, two O C and greater है ए बी सी, यहाँ से टू कॉमन आएगा, तो A O plus O B plus O C, क्योंकि टू तो हमने कॉमन ले लिया तो इन तीनों में से, क्योंकि ये दो दो बार थे तो दो दो बार लिखकर यहाँ पे हम पॉइंट लगा रहे हैं, तो इसका मतलब ये टू अलग है और ओ बी अलग है ना, ये ट्वेंटी नहीं, ये ट्वेंटी नहीं है, वो सर बच्चे इसको ट्वेंटी बी समझ, तो इसलिए हमें टू डॉट करके ओ बी टू कॉमन ले लिया, तो greater A B plus B C plus A C, और ये टू है ना यहाँ से उधर अपॉन में जाएगा, डिवाइड में जाएगा, तो इसको हम किसके अपॉन में लेंगे, वन के अपॉन में, ठीक है, कुछ के, क्योंकि हमें यही प्रूफ करना है, तो वन के अपॉन में ये टू उधर चला जाएगा, क्योंकि इसके साथ हम क्या मान सकते हैं, वन मान सकते हैं ना मल्टीप्लाई में, कि ये तीनों प्लस हो रहे हैं, यहाँ पे आगे क्या है, कुछ भी नहीं है तो वन है, तो वन है तो ये टू वहाँ जाके वन के अपॉन में आ गया, तो हमें यही प्रूफ करना था, ये हमारा प्रूफ हो गया। नेक्स्ट एक्सरसाइज और नया टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.